आप सभी को नमस्कार। मैं DIKSHA JOSHI, lecturer government polytechnic college Pali. आज हम डिस्कस करेंगे हमारी मशीन्स का एक नया यूनिट, एक नया टॉपिक, वो है सिंक्रोनस मोटर्स। ठीक है, सिंक्रोनस मोटर्स का बेसिक प्रिंसिपल पढ़ेंगे आज। कंस्ट्रक्शनल पार्ट हम नहीं पढ़ेंगे क्योंकि कंस्ट्रक्शनल पार्ट हम ऑल्टरनेटर्स में कवर कर चुके हैं। इससे पहला वाला टॉपिक जो कि सिंक्रोनस जनरेटर्स हमने पढ़ा था, उसका कंस्ट्रक्शन एकदम सेम है, कोई डिफरेंस नहीं है, तो हम कंस्ट्रक्शन पॉइंट नहीं पढ़ेंगे, केवल प्रिंसिपल पार्ट पढ़ेंगे यहाँ पर। ठीक है, वही उसमें भी वही, इसमें भी एग्जैक्टली वही सारी चीज़ें हैं, वही दो प्रकार के रोटर्स हैं, सेलिएंट पोल और नॉन सेलिएंट पोल, और वही हमारा स्टेटर है। ठीक है, वही सारी कोर फ्रेम वगैरह एग्जैक्टली सेम है, तो कंस्ट्रक्शन नहीं पढ़ेंगे। ठीक है, आइए प्रिंसिपल की तरफ जाते हैं। अच्छा, मोटर्स क्या होती हैं? ऐसी मशीन्स जो कि इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट करती है, ये हम सभी जानते हैं। सिंक्रोनस मशीन्स क्या होती है, सिंक्रोनस मोटर्स क्या होती है, वो भी वही चीज़ है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट करती है। सेकंड पॉइंट जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये एक डबली एक्साइटेड मशीन है। डबली एक्साइटेड मशीन का मतलब क्या है, ये हम देखते हैं। आइए, जैसे कि हमने ऑल्टरनेटर्स का कंस्ट्रक्शनल पॉइंट ऑफ व्यू पढ़ा था कि ये हमारा एक स्टेटर फ्रेम है जिसको हम आर्मेचर भी कहते हैं, इसके अंदर कंडक्टर्स रखे हुए हैं। ठीक है, ये ए, ये बी और ये सी, थ्री फेज वाइंडिंग्स रखी हुई है। ठीक है, जो कि 120 डिग्री इलेक्ट्रिकली डिस्प्लेस्ड हैं। ठीक है, ये बी डैश, ये बी, ये सी, सी डैश, ए और ए डैश। ठीक है, ये सारी वाइंडिंग्स 120 डिग्री डिस्प्लेस्ड है और इस प्रकार रखी हुई है। अंदर हमारा रोटर है। ठीक है, रोटर सेलिएंट पोल वाला इसमें दिखा रखा है, टू पोल मशीन है ये, और हमारा रोटर इस तरीके से प्लेस्ड है। ठीक है, ये जो ओवरलैपिंग हो रखी है उसके ऊपर मत ध्यान दीजिएगा अभी, सिंपल ये वाला देखो, अपना ये वाला रोटर है। ठीक है, टू पोल मशीन है ये। एक और चीज़ इसमें कि यहाँ रोटर, जैसे कि हम ऑल्टरनेटर्स के केस में देखते थे, हम रोटर्स को डीसी सप्लाई दे करके एक्साइट करते थे और पोल्स जनरेट करते थे। ठीक है, डीसी सप्लाई हम जानते हैं यूनिडायरेक्शनल होती है, तो वो पोल्स हमारे स्टेशनरी रहते थे। जैसे कि अगर यहाँ क्रिएट हुआ एन तो यहाँ क्रिएट हुआ एस, और पूरे इसकी वर्किंग के लिए यही सब रहेगा। ठीक है, यहाँ नॉर्थ और यहाँ साउथ, तो एक तो हमको पता चल गया कि हमारा एक्साइटेशन यहाँ दिया जाता है। ठीक है, यहाँ पोल्स जनरेट करने के लिए, और फिर रोटर रोटेट करेगा। जैसा कि ऑल्टरनेटर के केस में हुआ करता था कि हम जब यहाँ पे डीसी सप्लाई देंगे तो हमारा रोटर रोटेट करना स्टार्ट करेगा, वो इन आर्मेचर कंडक्टर्स को कट करेगा वह फ्लक्स और उस फ्लक्स कटिंग एक्शन से ईएमएफ प्रोड्यूस हो जाएगा और हम उस ईएमएफ को फेच कर लेंगे बाहर। ये हमारा ऑल्टरनेटर का प्रिंसिपल था। आइए देखते हैं मोटर में क्या होता है। ठीक है, अब हमने इसको रोटर को एक्साइट कर दिया है, ठीक है, और हमारे यहाँ पे पोल्स क्रिएट हो गए हैं। दूसरा एक्साइटेशन हम कहाँ दे रहे हैं, हम यहाँ इस मशीन के अंदर स्टेटर पर भी एक्साइटेशन दे रहे हैं, क्योंकि यह हमारी मोटर है, electrical energy to mechanical energy में कन्वर्ट करेगी। ठीक है, हम यहाँ इनपुट देंगे इलेक्ट्रिकल एनर्जी, तो कैसे देंगे, यहाँ जो वाइंडिंग्स है ए बी और सी, यहाँ से हमने बाहर फेजेस ले लिए हैं और यहाँ पर हमने थ्री फेज वोल्टेज दिया है। ठीक है, अब हम देखते हैं जब यहाँ पर थ्री फेज वोल्टेज देते हैं हम इन three phase electrically displaced windings को, तो क्या प्रोड्यूस होता है, three phase RMF produce होता है, है ना, रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होता है। ये कैसे प्रोड्यूस होता है इसका मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगी ताकि आपको इजीली हेल्प मिल सके। ठीक है, आरएमएफ अब, अभी, अभी के लिए हम यहीं पे देखते हैं कि आरएमएफ हमारा क्रिएट होता है स्टेटर के ऊपर। ठीक है, उस आरएमएफ का एक मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होता है, वो मैग्नेटिक फील्ड को मैंने बी एस से शो किया है और let's suppose ये काउंटर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रन कर रहा है with the speed of synchronous, omega synchronous, इस स्पीड से ये रन कर रहा है। ठीक है, जैसे ही हमने रोटर को, अ, एक्साइट किया तो रोटर का भी एक मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हो रहा है जो कि है बी आर. ठीक है, अब हम यह देखते हैं कि दोनों, जब दो हमारी मैग्नेटिक फील्ड्स हैं तो ये दोनों आपस में एक टॉर्क इंड्यूस करेगी, टॉर्क इंड्यूस। ठीक है, इस टॉर्क इंड्यूस का फॉर्मूला हम देते हैं, ये हम कई बार देख चुके हैं। ये टॉर्क इंड्यूस जो होता है हमारा एक क्रॉस प्रोडक्ट होता है दो मैग्नेटिक फील्ड का, तो ये हमने लिख दिया B R cross B S. ठीक है, इसका डायरेक्शन टॉर्क का वो भी इन दोनों के क्रॉस प्रोडक्ट के डायरेक्शन के प्रोपोर्शनल होगा। ठीक है, ये हमने देखा कि बी एस और बी आर के बीच में एक एंगल बनता है डेल्टा। ठीक है, और ये टॉर्क इंड्यूस जो है वो इस एंगल पे डिपेंड करता है, ये हमारा है टॉर्क एंगल। ठीक है, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं इससे रिलेटेड क्या क्या है। Field current I F produces steady state magnetic field B R. ठीक है, फील्ड करंट जो इसमें I F होता है that रोटर के अंदर that produces steady, steady state magnetic field B R. ठीक है, three phase currents are given to armature जिसके अंदर ऑलरेडी थ्री फेज वाइंडिंग्स लगी है and it produces R M F. ठीक है, तो स्टेटर में भी यहाँ पर आर एम एफ प्रोड्यूस हो रहा है। Rotor tends to align with stator magnetic field. ठीक है, रोटर जो हमारा है वो इसको, इस फील्ड को स्टेटर मैग-, स्टेटर की मैग्नेटिक फील्ड को अलाइन करने की कोशिश करेगा, इसकी डायरेक्शन में जाने की कोशिश करेगा। ठीक है, since the stator magnetic field is rotating in process of trying to align with the stator, क्योंकि स्टेटर मैग्नेटिक फील्ड बी एस ये भी हमारा स्टेटर में के साथ अलाइन होने की ट्राई कर रहा है, तो क्या करेगा, जब रोटर इसको रोटर इसको कैच करने की कोशिश करेगा तो वो उसके पीछे पीछे जा पाएगा, पर इसको कैच नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो ये हम, ये मैग्नेटिक लॉकिंग की भी प्रोसीजर होती है, इसको हम और आगे अच्छे से पढ़ेंगे स्टार्टिंग ऑफ SYNCHRONOUS MOTOR में, ठीक है। फिर क्या है, larger the angle between the fields more will be the induced torque. हम देख चुके हैं कि ये जो एंगल बिटवीन दोनों फील्ड्स हैं वो टॉर्क इंड्यूस पे डिपेंड करता है। अगर एंगल ज़्यादा होगा तो हमारा टॉर्क भी ज़्यादा होगा, ठीक है। Rotor chases the stator EMF in a circle but never able to catch it. Rotor हमने देखा कि स्टेटर आरएमएफ को चेज करने की कोशिश करता है, इसके पीछे पीछे भागने की कोशिश करता है, but it won't be able to catch it, ये इसको कैच नहीं कर पाता है, ठीक है। ये, ये हो गई बात आज के SYNCHRONOUS MOTOR के बेसिक प्रिंसिपल की, ठीक है। आगे हम पढ़ेंगे कि रोटर हमारा सेल्फ स्टार्टिंग क्यों नहीं होता, स्टार्टिंग और मतलब हमने अभी ये जो वीडियो बनाया है ये रोटर की स्टेडी स्टेट कंडीशन पे बनाया है कि मोटर हमारी ऑन हो गई है, मोटर हमारी रनिंग कंडीशन के अंदर है, फिर इसका क्या प्रिंसिपल रहता है वो सब हमने पढ़ा है। स्विच ऑन करते ही रोटर स्टार्ट, मोटर, अ, स्टार्ट नहीं होती है, ठीक है। तो उसका क्या प्रोसीजर रहता है ये हम अगले वीडियो में देखेंगे। Thank you everyone.